अरे अभी अभी तो आप चेकअप करा के गए थे, फिर अचानक आ गए, सब कुछ ठीक तो है? कोई गड़बड़ है क्या?
डॉक्टर बाबू गड़बड़ तो कोनो ऐसन बात नइखे, लेकिन हमार पेटवा में नु काल्हे से हम गौर करत ही हमार बबुआ पेटवा में घूमत नइखे, जैसे कि एकदम पेटवा खदर बदर छहर फहर करत रहे नु, जैसे कि पेट में बच्चा घूमेला तो हलर हलर लागेला नु डॉक्टर बाबू, वैसन हमरा के नइखे लागत काल्हे सांझी बेरा से। वहे खातिर सोचली कि डॉक्टर बाबू से एक बार मिल लेवीला।
अच्छा, मतलब पेट में बच्चा नहीं घूम रहा है, इसी वजह से आई हो?
हाँ उहे डॉक्टर बाबू, बहुत परेशान ही बहुत, और हमार साथ साथ हमार घर कर पूरा परिवार बहुत परेशान हमन डॉक्टर बाबू।
डॉक्टर बाबू कोनो घबराए घबराए वाला बात तो नहीं नु है कि कोनो घबराए वाला बात है? डॉक्टर बाबू बताई नु, बताई, हमारे जियारा एकदम बैठल जाता है।
ओहो माता जी, अभी अभी तो आप आए हैं, हम चेकअप करते हैं। हमारे चैम्बर में कोई कोई चीज का दिक्कत नहीं है। आप जो चीज के दिक्कत से आए हैं उसका सलूशन निकाल के हम भेजेंगे कंप्यूटर में चेक करके। अभी अभी तुरंत हम चेक करके और पेट में बच्चा कैसा है सारा कुछ अभी तुरंत हम बता रहे हैं, आप घबराइए मत। आखिर आपको ऐसे अचानक पेट में बच्चा घूमना बंद कैसे कर दिया? कोई आप भारी काम कर लिए थे क्या?
नहीं डॉक्टर बाबू, हम लोग तो जुगुर छल्ला दीदी को कुछ भी काम करने नहीं देते हैं। हम लोग सारा घर का काम कर लेते हैं, बहुत ख्याल रखते हैं हम लोग अपना दीदी का।
नहीं, हम मान ही नहीं सकते हैं, कुछ तो गड़बड़ हुआ है, इसी के लिए पेट में बच्चा घूम नहीं रहा है। डॉक्टर बाबू सच सच हम बात बोलत ही, काहे कि काल रहे घर में गोद भराए के रसम, तो जुगुर छल्ला काल सारा दिन उपास कैले रहे। क्या प्रेगनेंसी हालत में सारा दिन उपवास?
डॉक्टर बाबू हम लोगन घर के नियम है, अगर जब बेटी पुतौ रहेला ना ऐसा शरीरिया में नो, तो गोद भराए में खाली पेट उपासे रह के पूजा करल जाएला।
डॉक्टर बाबू हम बहुत बहुत मना कैली हम हमार अम्मा के कि अम्मा ऐसन शरीरिया में उपास प्यास नहीं करल जाएला, लेकिन हमार अम्मा माने तब तो डॉक्टर बाबू। यही यही सबसे बड़ा कांड हुआ है, सबसे बड़ा गुनाह हो गया है कि कल पेशेंट को सारा दिन खाना नहीं मिला, मतलब पेशेंट नहीं खाएगा तो पेट में जो बच्चा पल रहा है वो कहाँ से खाएगा खाना? ये तो आप लोग को सोचना चाहिए ना। क्या गोद भराई का रस्म पुराना जमाना का विधि विधान आप लोग लेके चलते हैं? नया जमाना में नया तरह का करिए, के बाद कुछ भी उल्टा सीधा हो जाएगा, बस डॉक्टर के पास आ जाएंगे, डॉक्टर बाबू देखिए, डॉक्टर बाबू देखिए, क्या हो गया, क्या हो गया, अपना गलती तो देने वाले नहीं है।
डॉक्टर बाबू हमारे जियारा बैठल जाता है, जल्दी जल्दी कंप्यूटरवा में चेकअप करके बताई बताई डॉक्टर बाबू पेट में बच्चा कैसन है, ठीक ठाक तो है?
हाँ हाँ करते हैं करते हैं, हड़बड़ाइए नहीं। जो अभी हम कंप्यूटर में चेक करके आप लोग को हम दिखाएंगे ना बच्चा कैसा है नहीं है, उसके लिए डबल डबल चार्ज लेंगे हम।
डॉक्टर बाबू डबल चार्ज काहे खातिर?
ये हमारे दुल्हनिया तू कुछ नहीं बोला, कुछ नहीं, डबल का टीबल चौबल हम चार्ज देवे खातिर तैयार ही, बस बस पेट में बच्चा कैसन है वो दिखाई दी।
हाँ हाँ आप लोग घबराइए नहीं, आ जाइए कंप्यूटर तरफ मुंडी अपना घुमा लीजिए, अभी तुरंत हम दिखाते हैं बच्चा कैसा है।
ये देखिए आप लोग बच्चा देखिए पहले कंप्यूटर का स्क्रीन पर देखिए बच्चा पेट में कैसा है नहीं है, आप लोग अपना आंख से देखिए।
डॉक्टर बाबू ये तो हमारे पोता एकदम हमारे बेटे जैसा दिखत है, ठीक तो है, एकदम सही सलामत है तो डॉक्टर बाबू?
अम्मा जी देखी नहीं, देखी नहीं अम्मा जी, बबुआ खतना खतना बढ़िया पेटवा में सूतत है। डॉक्टर बाबू हमारा बच्चा के धड़कन चलत तो है, पेटवा में आखिर घूमत काहे नहीं के? कुछ बोली डॉक्टर बाबू।
बच्चा का पेट में वजन बहुत ज्यादा हो गया है, इसी कारण बच्चा पेट में घूम नहीं पा रहा है।
अच्छा मतलब हमारे पोता जी होवे वाला है, उकर वजन बढ़ गेले है, पेट में तो बहुत बढ़िया है ना।
अम्मा जी चिंता ना करी ना करी, हमार बेटवा बहुत बढ़िया है जैसे हमरा के लागत है।
सच में दीदी ज्योति, जुगुर छल्ला दीदी का जो इस बार बेटा पैदा होने वाला है ना, वो तो बहुत ही सुंदर खूबसूरत गोरा नारा पैदा होने वाला है। अब की बार जुगुर छल्ला दीदी का राज ही राज है ससुराल में। एक तो पोता को जन्म देने वाली है, उसके बाद ससुराल में इसी का चलेगा, हम लोग को का तो कुछ भी नहीं होने वाला है।
डॉक्टर बाबू सबकर धड़कन बैठल जाता है, बताई नो सब ठीक ठाक तो है नो?
हाँ हाँ बिल्कुल सब कुछ ठीक ठाक है। हम बोले ना वजन बढ़ने के वजह से बच्चा पेट में घूम नहीं रहा है। अब जितना जल्दी जितना जल्दी हो सके डिलीवरी के समय नजदीक ही आ रहा है। अच्छा मतलब वजन बढ़े कर कारण बच्चा पेट में नहीं खे डॉक्टर बाबू चलत? हाँ इसके वजह से नहीं चल रहा है। और आपको काम करना है, बहुत ज्यादा गर्मी चल रहा है तो ग्लूकोज का पानी मतलब बोले तो घंटा घंटा ही पीना है। सारा दिन में कम से कम पाँच से सात लीटर पानी पीना है।
सुन लो हमारे दुल्हन, डॉक्टर बाबू का कहा था, सुन लो।
लापरवाही बिल्कुल नहीं चलेगा। अगर सही सलामत बच्चा चाहिए तो इतना गर्मी में ज्यादा पानी पीना पड़ेगा।
हाँ हाँ डॉक्टर बाबू हाँ, अब बिल्कुल गलती ना होई, हम मिनटे मिनट पानी पियब डॉक्टर बाबू।
धन बाड़ा हो हमारे पोता, धन बाड़ा, जल्दी से आजा आज लगे। धन बाड़ा ये हमारे पोता, धन बाड़ा, जल्दी से आजा दादी लगे।
अरे हद है बेवकूफी का भी, टीवी का स्क्रीन पे बच्चा को देख के गाना गाए जा रही है।
जल्दी से आईबू पोता गोदिया में खेलाइब, तहरा के देखे खातिर तरसत है अखिया, आजा हमर लाल हो आजा हमर सितारा।
ये अम्मा बस कर बस कर रे अम्मा, डॉक्टर बाबू सुनाता है तोर गीतवा के।
हमर अखिया के तारा कब आई, हमर कलेजा के टुकड़ा, आय जर ललना आय जा हमर पोता, जल्दी से आए जा, अब एको लेट ना करा।
अरे बस करिए बस करिए, गाना वाना गाना है तो अपना घर पे जाके गाइए, यहाँ पे पेशेंट को ध्यान देना है, पेशेंट को। अब आप पेशेंट को घर ले जा सकते हैं।
हाँ हाँ डॉक्टर बाबू, हाँ हाँ, तनी खुशी के मारे हम फूले नहीं समाये लागली, वह खातिर लेके जाती ही, लेके जाती ही, सब ठीक ठाक है। अब जब बबुआ होखे वाला रही तबे हॉस्पिटल वाले लेके आई।
हाँ ठीक है, जैसे दर्द उठेगा एकदम तुरंत हॉस्पिटल लेकर के आ जाइएगा। घर में बिल्कुल दाई चाची के चक्कर में फंसिएगा मत। हाँ डॉक्टर सर, हम लोग तुरंत हॉस्पिटल लेके आ जाएंगे, बिल्कुल भी लेट नहीं करेंगे।